हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपके साथ Fruit cake की रेसिपी शेयर करने जा रहे हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी होता है, बनाने में बहुत आसान है। इसमें डाली गई चीज़ों का मेज़रमेंट ठीक होना चाहिए तो उसके बाद ये बहुत अच्छा केक बन करके तैयार हो जाता है। तो आइए हम देख लेते हैं कि हम इसको किस तरह से बनाएंगे। ये हम वेइंग मशीन ले लेंगे, इससे हम सारी चीज़ों का मेज़रमेंट करेंगे। ये हमने मार्केट से 200 की परचेज़ की थी। हम किचन में जो भी सामान हमें तोल के साथ लेना होता है इसी से लेते हैं। यहाँ पर हम एक बाउल ले लेंगे और उसके ऊपर छन्नी रखेंगे। ये 120 ग्राम मैदा है, डेढ़ टीस्पून इसमें बेकिंग पाउडर डालेंगे। इसको हम इस तरह से नापेंगे फ्रेंड्स, ज़्यादा ऊपर तक नहीं भरेंगे। यहाँ पर हम चौथाई टीस्पून नमक ले लेंगे। ये हाफ टी स्पून खाने वाला सोडा लेंगे और हम इन सारी चीज़ों को छान लेंगे। यहाँ पर हम एक पतीले को प्रीहीट करने के लिए रख देंगे। इसमें हमने आधा किलो नमक डाला हुआ है और एक स्टैंड के तौर पर एक छन्नी रख दी है। इसको पाँच मिनट तेज़ गैस पर और पाँच मिनट मीडियम स्लो गैस पर प्रीहीट करेंगे। फ्रेंड्स, ये इलेक्ट्रिक बीटर है। इसको यूज़ करने से केक को बनाना बहुत आसान हो जाता है, अदरवाइज़ उसमें बहुत ज़्यादा मेहनत लगेगी। यहाँ पर हम तीन अंडे ले लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, अब हम इसको बीट कर लेंगे बीटर की सहायता से। फ्रेंड्स, अगर हमारे पास बीटर नहीं है तो हमको बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा इन कामों को करने में। सपोज़ कि हमें पाँच मिनट लग रहे हैं जिस काम में, उसको हमें पंद्रह मिनट लगेंगे। इसको हमें पाँच मिनट के लिए बीट करना है। ये देखिए, ये काफ़ी फ्लफ़ी हो चुका है। अब हम इसमें हाफ टी स्पून वनीला एसेंस डाल देंगे। और इसमें सौ ग्राम पिसी हुई चीनी डाल देंगे। ये हमने मिक्सी में घर पर ही पीसी है और इसको दोबारा से बीट कर लेंगे।
इसको हम एक साथ ना डाल करके थोड़ा थोड़ा डालेंगे ताकि बैटर में कोई लम्स ना आए। इसको दोबारा से तीन चार मिनट के लिए बीट कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, अभी बहुत अच्छा बैटर बन चुका है। इसमें हम 40 ग्राम दही ऐड करेंगे। जो भी चीज़ें हम इसमें डाल रहे हैं वो रूम टेम्परेचर की होनी चाहिए। ये 30 ग्राम रिफाइंड ऑयल है, इसकी जगह आप बटर भी ले सकते हैं अगर आप सॉल्टेड बटर यूज़ कर रहे हैं तो। फ्रेंड्स, इसमें नमक ना डालें और इसको दोबारा से बीट करेंगे। ये देखिए, अब हम इसके अंदर ड्राई इंग्रेडिएंट डालेंगे जो हमने मैदा में सब कुछ डाल करके रखा हुआ था, और इसको बीटर्स की सहायता से चलाते रहेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, इसको दोबारा से तीन चार मिनट के लिए चलाएंगे ताकि इसमें सब कुछ अच्छे से मिक्स हो जाए। ये देखिए, यहाँ पर ये बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इसको स्पैचुला से एक बार चला लेंगे और इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए कि ये रिबन की तरह फ्लो करे, ना ज़्यादा गाढ़ा ना ज़्यादा पतला। यहाँ पर हम एक केक टिन को ग्रीस कर लेंगे ऑयल के साथ। ऑयल को चारों तरफ अच्छे से लगा लेंगे और इसमें थोड़ी सी मैदा डस्ट कर देंगे। मैदा को चारों तरफ लगाएंगे अच्छे से ताकि हमारा केक चिपके ना। फ्रेंड्स, ये हमारा छः इंच का केक टिन है। और उसके बाद एक्स्ट्रा मैदा को झाड़ देंगे। उसके बाद हम इसमें बैटर को डाल देंगे। फ्रेंड्स, हम चाहें तो इसमें एक ड्रॉप येलो कलर की ऐड कर सकते हैं, क्योंकि मार्केट में जो बिकने वाले केक होते हैं उनमें येलो कलर यूज़ किया जाता है। वो देखने में थोड़े अच्छे लगते हैं, हमने इसमें नहीं यूज़ किया है। यहाँ पर हम थोड़े से ड्राई फ्रूट हैं जो इसमें डालेंगे। ये काजू, दस बारह काजू, दस बारह बादाम और पंद्रह सोलह किशमिश हैं। किशमिश को हमने दो पार्ट में कर लिया है और काजू बादाम को हमने छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। इसको थोड़ा सा डाल करके हम हिला देंगे ताकि ये इसके अंदर मिक्स हो जाए।
ये देखिए फ्रेंड्स, और थोड़े से हम क्रश किए हुए ड्राई फ्रूट्स ऊपर से डाल देंगे, जो देखने में भी अच्छे लगेंगे और खाने में भी बहुत अच्छे लगेंगे। इसको थोड़ा सा टैप टैप करेंगे ताकि इसमें जो एयर बबल्स आ गए हों तो वो सारे ख़त्म हो जाएं। ये हमारा पतीला भी प्री हीट हो चुका है। अब हम इसके ऊपर इस केक टिन को रख देंगे और हम इसको कम से कम 30-35 मिनट के लिए बेक करेंगे मीडियम स्लो गैस पर। ये देखिए फ्रेंड्स, आधे घंटे के बाद हमने इसको खोल करके देखा है तो इसका बहुत अच्छा कलर आ चुका है। अब हम इसको चेक कर लेते हैं। ये देखिए, टूथपिक भी बिल-, बिल्कुल क्लीन निकली है। इसका मतलब है कि ये अंदर से भी बहुत अच्छे बेक हो चुका है।
अगर आपको लग रहा है कि आपके केक का कलर अच्छा नहीं आया है तो पाँच सात मिनट केक को और बेक कर लें।
इसको हम 20 मिनट के लिए रख देंगे ठंडा होने के लिए। उसके बाद हम इसको निकालते हैं। अब हम इसको दिखाते हैं आपको निकाल करके। ये देखिए कितना अच्छा कलर चारों तरफ से आया हुआ है इसका, गोल्डन कलर। ये देखिए, और फ्लफ़ी भी कितना है, बड़ा सॉफ्ट, खाने में भी ये बहुत टेस्टी था। तो फ्रेंड्स, हमारा ये Fruit cake बन करके तैयार है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आती है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।
तो फ्रेंड्स, मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thank you for watching.